हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा दसवीं, जिसका विषय है मेरे पास गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 46 करवाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 19 October 2020। आज की वर्कशीट में हम करने वाले हैं वृत्त की स्पर्श रेखाओं पर आधारित प्रश्न। तो आज भी हम स्पर्श रेखा स्पर्श रेखा के से इस पर आधारित कुछ प्रश्न करेंगे। आज के जितने भी प्रश्न हैं वो सारे ही प्रश्न हमारे बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, इसके उससे बोर्ड एग्जाम के इससे, ठीक है। बोर्ड में लगभग ये प्रश्न आ जाते हैं, इसमें से एक दो क्वेश्चंस तो पहले भी आपके पास सीबीएसई बोर्ड में आए हुए हैं, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखिएगा ताकि आपको सारे क्वेश्चंस स्टेप बाय स्टेप अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है ना। चलिए देखते हैं। यहाँ पर हमें कह रहा है याद कीजिए और बताइए। आपको कुछ याद करना है और बताना है, इसका मतलब ये पीछे की वर्कशीट्स पर बेस्ड होगा। तो देखते हैं फर्स्ट हमसे वो क्या कह रहा है। एक वृत्त के व्यास के सिरों पर बनी स्पर्श रेखाएं एक दूसरे के डैश होती हैं। कह रहा है एक वृत्त के व्यास पे, व्यास के सिरों पे जो रेखाएं बनी होती हैं स्पर्श रेखाएं, तो आपको याद है हमने ये लास्ट वर्कशीट में क्वेश्चन किया था, फिगर बनी हुई आई थी उसमें हमारे पास कि एक वृत्त बना हुआ था, ठीक है, और उसके पास यहाँ पर ये व्यास पे दो बिंदु थी और इससे दो स्पर्श रेखाएं बनी हुई थी, है ना। तो हमने सिद्ध किया था कि इन दोनों स्पर्श रेखाएं की जो लंबाई होती है वो बराबर होती है, समांतर होती है, है ना। तो इसका मतलब इसमें क्या आएगा, यहाँ पर आएगा समांतर, ठीक है। चलिए सेकंड देखते हैं अब हम यहाँ पर अपना सेकंड प्रश्न है, यदि स्पर्श रेखाएं पी ए और पी बी एक बिंदु पी से केंद्र ओ के साथ 80 का कोण बनाती हैं तो पी ओ ए बराबर है। देखो ये क्वेश्चन भी आपको याद आ रहा होगा कि हमने पहले किसी वर्कशीट में क्वेश्चन कर रखा है, याद आ रहा है आपको ऐसा कुछ क्वेश्चन हमने किया है? बिल्कुल, हमने वर्कशीट नंबर 44 में ये क्वेश्चन किया है। क्वेश्चन नंबर 3 था वो हमारे पास ट्राई योर सेल्फ का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको वहां पर बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया था स्टेप बाय स्टेप कि इसका आंसर क्या आएगा। तो इसका आंसर वैसे 50 डिग्री है, मैं यहाँ पर मार्क कर देती हूँ, ठीक है। तो जिन बच्चों ने मेरी वर्कशीट नंबर 44 देखी है तो उनको ये क्वेश्चन याद होगा कि कैसे करना है और वो खुद करने की अब इस क्वेश्चन को कोशिश करना। अगर बाई चांस आपको कहीं दिक्कत आ रही है तो आप एक बार दोबारा 44 नंबर की वर्कशीट देखिएगा तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जिन्होंने अभी तक नहीं की है ना 44, वो जल्दी से 44 कर लें, क्योंकि इसके बाद 45 भी और 46 भी आ गई है अब, ठीक है। तो आप 44 में कीजिएगा और 46 में दोबारा कीजिएगा ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है ना। चलिए, तो मैं यहाँ पर ये क्वेश्चन नहीं करवा रही हूँ, आपको ये खुद से करना है। मैंने आंसर डायरेक्ट मार्क कर दिया है, 50 डिग्री है, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पर देखते हैं कुछ उदाहरण मुझको यहाँ पर दे रखे हैं, स्पर्श रेखा पे ही है। देखते हैं पहला उदाहरण हमसे क्या कह रहा है। सारे ही उदाहरण बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखो, एक समद्विबाहु त्रिभुज एबीसी।
जिसमें ए बी किसके बराबर है? ए सी के बराबर है। उसमें बना अतः वृत्त भुजाओं बी सी, सी ए और ए बी को क्रमशः डी, ई और एफ पर स्पर्श करता है। सिद्ध कीजिए कि बी डी क्या होगी, डी सी के बराबर। देखो पहले हम क्वेश्चन की हिंदी समझते हैं, बाद में हम देख लेंगे कि उत्तर में क्या लिखा हुआ है। ठीक है, क्वेश्चन में आपसे वो ये कह रहा है कि आपके पास एक समद्विबाहु त्रिभुज है। आपको पता ही होगा आप तो समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है, वो त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं एक जैसी होती है, है ना। यहाँ पर मुझे भुजाएं दे भी रखी है कौन कौन सी है, ए बी ए सी के बराबर है, इसका मतलब ये वाली ए बी इस ए सी के बराबर है। ठीक है, ये इसकी आकृति है। अब वो कह रहा है इसके अंदर ना एक वृत्त बना हुआ है, तो आपको दिख रहा है एक वृत्त बना हुआ है। वो इन तीनों भुजाओं को कैसे छू रहा है, एक एफ पे, एक डी पे और एक ई पे छू रहा है। ठीक है, आपको क्या सिद्ध करना है, जो आपका ये वाला बी डी है ये किसके बराबर होगा, इस डी सी के बराबर होगा। ठीक है ना, मैं यहाँ पर इस रेड से मार्क कर देती हूँ कि ये दोनों इक्वल है, बराबर है, ये आपको सिद्ध करना है। ठीक है, तो देखो कैसे करेंगे, हम अपना उत्तर ये बाद में देखेंगे क्योंकि लिखना आपको इसी तरीके से है, पर आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आना चाहिए। सिर्फ कॉपी करने का मतलब नहीं है ना, क्वेश्चन भी तो आपको समझ आना चाहिए कि क्या है और कैसे किया गया है। तो हम यहाँ समझते हैं, बाद में देखेंगे कि कॉपी में कैसे करना है। देखो आपको पता है यहाँ पर ये जो ए पॉइंट है और जो ये बी पॉइंट है और जो ये सी पॉइंट है, ये तीनों आपके वृत्त के बाहर के बिंदु है, है नहीं है। तो इनसे जो भी स्पर्श रेखा बन रही है, जैसे ए एफ और ए ई, ए एफ और ए ई, इन दोनों की लंबाई बराबर होगी। क्यों? क्योंकि ये मेरे पास एक प्रमेय थी कि जो हमारी बाहर के एक बिंदु से दो स्पर्श रेखाएं बनती हैं उनकी लंबाई बराबर होती है। ठीक है ना, वृत्त पे जो दो रेखाएं बनती है स्पर्श रेखाएं। तो फिर आपको हो गया ऐसे, तो ये बी पॉइंट भी बाहर है, बी वाली बिंदु, तो फिर मेरी बी एफ भी बी डी के बराबर होगी, बिल्कुल होगी, बी एफ जो है वो मेरी बी डी के बराबर होगी। उसी तरीके से सी भी मेरा बाहर है, तो इसका मतलब मेरी जो सी डी है वो सी ई के बराबर होगी, होगी नहीं होगी? ठीक है, अब आपको यहाँ पर एक चीज दे रखी थी कि जो आपका ए बी है वो ए सी के बराबर है। ठीक है ना, तो चलिए मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ इसे कैसे करेंगे। अभी हम अपने सॉल्यूशन में नहीं देखेंगे, ठीक है ना, उसको हम बिल्कुल आखिरी में देखने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ उदाहरण एक। ठीक है, देखो हमको ये दे रखा था कि ए बी जो है वो मेरी ए सी के बराबर है, तो आप अपनी आकृति में देखो ए बी है क्या आपके पास, A F plus F B. उसी तरीके से ए सी क्या है आपके पास, ए ई प्लस ई सी, यही तो है। अब आप इनमें देखो जो ये तीन चीजें मैंने यहाँ लिखी है, इसको मैं फर्स्ट मानती हूँ, इसको मैं सेकंड मान लेती हूँ और इसको मैं थर्ड मान लेती हूँ। तो क्या मैं ए एफ की जगह यहाँ पर ए ई लिख सकती हूँ? ए एफ की जगह मैंने ए ई लिख दी क्योंकि दोनों ही तो बराबर हैं। इन दोनों को मैंने ऐसे ही रहने दिया है, यहाँ पर से मैंने दूसरी वाली साइड से कुछ चेंज नहीं किया। ठीक है, तो आप देखो ये तो कट गया मेरा, तो मेरे पास बचा क्या कि जो मेरा एफ बी है वो ई सी के बराबर हो गया। ठीक है, अब आप देखो एफ बी ये रहा आपका किसके बराबर है, बी डी के बराबर है।
है नहीं है? तो इसकी जगह मैं यहाँ पर बी डी लिख सकती हूँ। उसी तरीके से जो मेरा ई सी है, ये रहा मेरा ई सी, ये किसके बराबर है? सी डी के बराबर है। तो यहाँ मैंने सी डी लिख दिया, ठीक है। और लिखा किससे, किसका प्रयोग किया है मैंने? तो यहाँ पर मैंने प्रयोग किया है टू और थ्री का, ठीक है। तो देखो आपको यही तो सिद्ध करना था कि आपको जो बी डी है वो डी सी लिखो या सी डी लिखो, एक ही बात है। लो आपका ये सिद्ध हो गया, हो गया नहीं हो गया? तो ये थी आपके पास आपका उदाहरण एक था। अब आपको करना कैसे है कॉपी में, सेम यही लिखना है कि हमें पता है कि जो वृत्त के बाहर एक बिंदु होती है उससे जो वृत्त पे दो स्पर्श रेखाएं बनी होती है उनकी लंबाई समान होती है, ठीक है। पहले तो यही लिखना है, उसके बाद यही तीनों चीज इन्होंने लिखी है जो हमने यहाँ पर की है, ये रही वो तीन चीजें, ठीक है। उसके बाद इन्होंने भी क्या किया, उसके बाद A B is equal to A C, यही सारा इन्होंने किया है यहाँ से यहाँ तक का, ये रहा, ठीक है। तो आपको एज इट इज ये आप कॉपी में लिखना है क्योंकि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया। अब आप कॉपी में ये खुद भी कर सकते हो, हर चीज को रटना नहीं है कि इन्होंने पहले जो लिखा है वही हम लिखें, तो आप खुद से इसको आप करने की कोशिश करना, ठीक है ना। चलिए अब हम यहाँ पर अपना दूसरा उदाहरण देखते हैं। दूसरा उदाहरण हमारे पास इधर है, ये रहा, तो हम इसको यहाँ समझेंगे, ठीक है। देखो आपसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन समझते हैं, उसके बाद अपना ये जो हमारे को पूरा हल दे रखा है वो देखेंगे। सिद्ध कीजिए कि वृत्त के परिगत बना समांतर चतुर्भुज सम चतुर्भुज है। देखो आप कह रहे हैं, आपको कह रहा है वो कि एक वृत्त के बाहर ना एक समांतर चतुर्भुज बना हुआ है, तो आपको दिख रहा होगा कि एक चतुर्भुज ये बना हुआ है बिल्कुल ए बी सी डी, ये वाला चतुर्भुज इस वृत्त के बाहर बना हुआ है, ठीक है। ये समांतर चतुर्भुज है, ये आपको भी दे रखा है कि ये समांतर चतुर्भुज है। आपको इसको क्या सिद्ध करना है कि ये सम चतुर्भुज है, ठीक है। सबसे पहली बात तो समांतर चतुर्भुज और सम चतुर्भुज है क्या चीज। देखो समांतर चतुर्भुज की जो सम्मुख भुजाएं होती हैं, मतलब आमने सामने वाली भुजाएं, वो बराबर होती हैं, ठीक है। लेकिन जो सम चतुर्भुज होता है ना उसकी सारी ही भुजाएं बराबर होती हैं, सम्मुख नहीं उसकी सारी भुजाएं बराबर होती है। मतलब ए बी किसके बराबर होगा, बी सी के, वो किसके बराबर है, सी डी के, वो किसके बराबर है, ए डी के। सारी भुजाओं की लंबाई बराबर होती है। तो आपको यही सिद्ध करना है कि ये सम चतुर्भुज है, ठीक है। तो अब हम इसको सिद्ध कैसे करेंगे, तो वही चीज यहाँ पर मैं अपनी वही प्रमेय लगाने वाली हूँ। आपको दिख रहा है यहाँ पर आपके वृत्त के बाहर चार बिंदु हैं, ए बी सी डी। इन चारों बिंदु से हर एक बिंदु से दो स्पर्श रेखा बन रही है, बन रही है नहीं बन रही, दो दो, एक ये नहीं देखो मैं यहाँ पर निशान बना रही हूँ, आप आकृति में देखो बन रही है ना, एक बिंदु से दो दो स्पर्श रेखा। तो एक बिंदु से दो स्पर्श रेखा बन रही है तो उन दोनों की लंबाई तो बराबर होगी, क्योंकि ये मेरी प्रमेय बोलती है कि वृत्त के बाहर कोई भी बिंदु हो उससे वृत्त पे जो दो स्पर्श रेखा बनती है उनकी लंबाई बराबर होती है, यही बोलती है ना हमारी प्रमेय। तो इसका मतलब अगर मैं अपने इसमें देखूं तो मैं यहाँ लिख देती हूँ पहले कि हम उदाहरण दो यहाँ पर समझ रहे हैं।
ये मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए लिख रही हूँ, करने का तरीका मैं आपको कॉपी में कैसे करना है इसमें से बताऊंगी, जो हल आपको ये दे रखा है, ठीक है। देखो तो आपको पता है यहाँ पर कि जो आपका डी आर है वो डी एस के बराबर होगा, है ना, ये दोनों मेरी स्पर्श रेखा है। उसी तरीके से अब आप इसमें भी कहोगे फिर तो कि जो ए से दो रेखाएं बन रही है ए पी और ए एस, ये भी बराबर होगी, बिल्कुल ए पी बराबर होगी ए एस के। फिर आप कहोगे ये तो बी से भी होना चाहिए, बी पी बी क्यू के बराबर होनी चाहिए, तो बिल्कुल बी पी भी हमारी बी क्यू के बराबर ही होगी। लास्ट रह गया सी, इसको ही क्यों छोड़े जब हमने ये तीन पॉइंट्स लिए तो, तो सी क्या होगा, मेरा सी आर सी क्यू के बराबर होगा। तो लो मैंने ये सब लिख दिया। यहाँ पर वही आप क्या करोगे, अपना लिखोगे रीजन कि आपने ये क्यों बराबर किया, ठीक है ना। अब हम क्या करते हैं, इनको नंबर दे देते हैं वन टू थ्री और फोर, ठीक है। अब मैं पता है क्या कर दूं, इसको वन टू थ्री और फोर को तीनों को जोड़ देती हूँ, ठीक है। तो को जोड़ने पर तो क्या आएगा, आप लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से जोड़ना और राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड से। तो D R plus A P plus B P plus C R किसके बराबर हुआ, D S plus A S plus B Q plus C Q के, ठीक है ना। थोड़ा सा और इधर कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो डी आर में सी आर जोड़ोगे तो सी डी बनेगा, ए बी में बी पी जोड़ोगे तो ए बी बनेगा, डी एस में ए एस जोड़ोगे तो ए डी बनेगा, अब बी क्यू में सी क्यू जोड़ोगे तो बी सी बनेगा, ठीक है नहीं, ठीक है, बन गया ये। अब आपको पता है कि जो आपका समांतर चतुर्भुज होता है, ये हमारा समांतर चतुर्भुज ही तो दे रखा था, ये वाला दे रखा था ना, तो इसकी तो पहले से ही जो सम्मुख भुजाएं वो बराबर होती हैं। इसका मतलब ए बी जो है वो मेरे सी डी के बराबर है, है ना, और ए डी जो है वो मेरा बी सी के बराबर है, ठीक है नहीं, ठीक है। रीजन में मैं क्या लिखने वाली हूँ कि मेरे समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। तो अब आप देखो इस वाले सी डी की जगह, इस वाले सी डी की जगह मैं ए बी लिख सकती हूँ, तो A B plus A B हो गया। उसी तरीके से मैं इस वाले बी सी की जगह ए डी लिख सकती हूँ, तो यहाँ पर ये मेरा ए डी प्लस ए डी हो गया। तो फिर ये तो मेरा two A B is equals to two A D हो गया, कट हो गया, क्या आया A B is equal to A D आ गया। तो जब ये दो भुजाएं सेम है तो फिर बाकी की भी दो भुजाएं सेम होगी। इसका मतलब A B is equals to A D is equals to B C, क्योंकि ए डी बी सी के इक्वल है और ए बी सी डी के इक्वल है, is equals to C D. ये तो चारों भुजाएं मेरी आपस में बराबर आ गई। और जब ये चारों भुजाएं आपस में बराबर हैं तो ये कौन सा चतुर्भुज है आपका, ये आपका सम चतुर्भुज है, क्योंकि सम चतुर्भुज में ही मेरी चारों भुजाएं बराबर होती हैं।
ठीक है ना? और यही आपको सिद्ध करना था। तो लो आपका ये सिद्ध हो गया, उदाहरण दो भी हो गया आपका यहाँ पर पूरा। ठीक है? अब आप देखो आपको कॉपी में कैसे लिखना है। सब कुछ लिखना है, क्या दिया है, क्या सिद्ध करना है आपको। और ये चारों जो इक्वेशंस है, ये ये चारों मैंने भी यहाँ पर लिखी है। रीजन में आपको ये पूरा लिख के आना है। ठीक है, पूरी प्रमेय आपको ऐसे ही लिखनी है। अब इन्होंने क्या किया, इन चारों को जोड़ दिया, हमने भी इन चारों को जोड़ा है। चारों को जोड़ के इनका ये आया, हमारा भी यही आया था, ये रहा। ठीक है, उसके बाद इनका भी यही आया तो हमारा ये रहा, यहाँ पर आया। इन्होंने ये वाला स्टेप इन्होंने नहीं लिखा है, इन्होंने डायरेक्ट लिख दिया है। तो आप यहाँ से पहले समझना और उसके बाद कॉपी करना, ठीक है। अब आपका A B is equal to A D आ गया तो ये चारों भुजाएँ आपकी क्या होंगी, सारी भुजाएँ बराबर होंगी, चारों भुजाएँ, और आपका सिद्ध हो गया कि आपका समचतुर्भुज है, ठीक है ना। क्वेश्चन समझ के कॉपी में खुद करने की कोशिश करना ताकि आपकी अच्छे से प्रैक्टिस भी हो जाए। चलिए अब हम उदाहरण तीन देखते हैं यहाँ पर। यहाँ पर है उदाहरण तीन हमारे पास। पहले हम क्वेश्चन समझते हैं, ठीक है। आकृति से खुद ही पहले पूरा हल निकालेंगे, फिर बाद में इनका देखेंगे इन्होंने क्या किया है वर्कशीट में, ठीक है। देखो आकृति में ए बी सी में बना अतिवृत्त भुजाओं ए बी बी सी और ए सी को क्रमशः डी ई और एफ पर स्पर्श करता है। यदि A B twelve B C eight और ए सी टेन है तो ए डी बी ई और सी एफ की लंबाई ज्ञात कीजिए। देखो आपको ना यहाँ पर एक आकृति दे रखी है, इसमें क्या है, एक त्रिभुज बना हुआ है, इसके अंदर एक वृत्त बना हुआ है, ठीक है। ये रही आपकी आकृति, त्रिभुज भी है, ये त्रिभुज है, इसके अंदर ये वृत्त है। कुछ चीजें आपको दे रखी हैं, जैसे कि आपको ए बी दे रखा है, मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, ठीक है ना। देखो ए बी मुझे यहाँ पर दे रखा है, कितना है, ये है मेरा ए बी मेरे पास है ट्वेल्व सेंटीमीटर, ठीक है। बी सी मुझे दे रखा है एट सेंटीमीटर और ए ए सी मुझे दे रखा है यहाँ पर टेन सेंटीमीटर, ठीक है ना। मुझे क्या करना है, ये ए डी ये वाले का इसका मान बताना है और किसका बताना है, बी ई इसका मान बताना है और किसका बताना है, सी एफ, एक इसका मान बताना है, ठीक है। इसके मान मुझे निकालने हैं, इनकी लंबाई मुझे निकालनी है, ठीक है। तो देखो मैंने पता है क्या किया, सबसे पहली बात यहाँ पर हम करते हैं इसको, आपको आकृति दिख रही है यहाँ पर, ठीक है। देखो मैं यहाँ लिख देती हूँ कि हम उदाहरण तीन समझ रहे हैं यहाँ पर। सबसे पहले ना मैंने क्या किया, ये मैंने खुद से मान लिया कि ए डी जो है वो मेरा एक्स है, ये मैंने खुद से माना है, ठीक है, मुझे कहीं पर भी ऐसा बोला नहीं गया था। तो ए डी मेरा एक्स है। अब आपको पता है अगर मेरा ए डी एक्स है तो मेरा ए एफ भी एक्स ही होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि ये दोनों मेरी जो है स्पर्श रेखा है और इसके बाहर इस कौन सी बिंदु से बन रही है, ए बिंदु से, और वो बिंदु मेरा वृत्त के बाहर है, तो इन दोनों की लंबाई जो है वो मेरी बराबर होगी, ठीक है। अब मैं क्या करती हूँ, यहाँ से ना सी एफ भी निकाल लूंगी। वो कैसे निकालूंगी, जो मेरा सी एफ है वो है क्या मेरे पास, सी एफ, सी एफ मेरे पास यही तो है, अगर मैं पूरे ए सी में से ये ए एफ हटा दूं तो मेरा सी एफ आ जाएगा, आ जाएगा नहीं आ जाएगा। इस पूरे ए सी में से ये वाला इतना पोर्शन मैंने हटा दिया तो मेरा ऊपर वाला पोर्शन ही तो बचा सी एफ। तो ए सी तो मुझे पहले से ही पता है टेन है, और सी एफ मैंने अभी निकाला ऊपर ये एक्स है, निकाला ही नहीं निकाला, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ किसका प्रयोग किया हमने, वन का।
ठीक है, तो यहाँ पर लिख देते हैं, ठीक है, तो यहाँ से मेरा सी एफ आ गया। अब देखो जितना मेरा सी एफ होगा उतना ही मेरा सी ई होगा। सी एफ किसके बराबर है? मेरा सी ई के। क्यों? क्योंकि ये भी मेरी दोनों स्पर्श रेखा है और कौन से बिंदु से आ रही है? सी बिंदु से वृत्त पे जा रही है, तो इनकी लंबाई भी मेरी बराबर होगी। तो चलो मेरा यहाँ पर सी ई भी निकल गया। ठीक है, अब आ जाओ आप अपने किस पे, बी डी और बी ई, इन दोनों की भी बराबर होगी, होगी नहीं होगी? तो पहले मैं क्या करती हूँ पता है, यहाँ से अपना बी ई निकाल लेती हूँ। तो मैं बी ई निकालूं कैसे? बी ई है क्या मेरे पास? अगर मैं अपने बी सी में से सी ई माइनस कर दूं तो मेरा बी ई आ जाएगा। अब बी सी तो मुझको पता है एट है, है ना, मेरा एट पूरी लंबाई मुझे दे रखी थी। अब सी ई मैंने अभी तो ऊपर निकाला है, इसको टू लेते हैं। ठीक है, सी ई मैंने यहाँ पर आपका कितना निकाला है सी ई, अच्छा सी ई नहीं, ये माइनस करते हैं बी ई में से। ठीक है, एक मिनट रुको, एक मिनट। तो देखो मैं ना इसको हटा देती हूँ, मैं दूसरी साइड से लेती हूँ। ठीक है, कैसे लिया मैंने देखो, हाँ मैंने आपको ये बोला था कि जो मेरा बी डी है वो बी ई के बराबर है, तो मैं पहले फिर अपना बी डी निकाल लेती हूँ। ठीक है, तो बी डी मेरा क्या आएगा, अगर मैं अपने ए बी में से अपना ए डी हटा दूं तो मेरा बी डी आ जाएगा। ए बी मेरे पास ट्वेल्व है, बी डी ए डी मेरे पास एक्स है। ठीक है, तो यहाँ से मेरा बी डी कितना निकल के आ गया, ट्वेल्व माइनस एक्स। तो जितना मेरा बी डी है उतना ही तो मेरा बी ई है, ट्वेल्व माइनस एक्स। ठीक है, नहीं ठीक है, तो यहाँ से मैंने इतना निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे देखो, अब मेरे को पता है जो मेरा बीसी है, पूरा बीसी, ये मेरे पास है क्या, दो पार्ट्स में बटाइए, एक सीई में और एक ईबी में। सीई, सीई मुझे पता है, बिल्कुल पता है टेन माइनस एक्स है। ठीक है, और ईबी, ईबी मुझको पता है कितना है, ईबी, तो अभी तो मैंने निकाला ये बीई ट्वेल्व माइनस एक्स। ठीक है, तो ये और बीसी की वैल्यू भी मुझे पता है एट है, मैंने सारी वैल्यूज रखी हैं सिर्फ और कुछ नहीं किया। ठीक है ना, तो ये आ गया मेरा twenty two minus two x, तो यहाँ से मेरा two x is equal to twenty two minus eight आ गया। ठीक है ना, अब यहाँ से आप एक्स की वैल्यू निकालोगे तो आपकी सेवन आ जाएगी। तो लो आपका एक्स निकल गया। खाली आपको एक्स तो निकालना नहीं, एक्स मैंने किसको माना था, एडी को, तो मेरा एडी निकल के यहाँ से आ गया, कितना आया एडी मेरा सेवन सेंटीमीटर आ गया। उसके बाद मुझे क्या क्या निकालना था, एडी चलो मेरा निकल गया यहाँ से, बीई क्वेश्चन में आओ, बीई और सीएफ निकालना है, तो बीई आपका ट्वेल्व माइनस एक्स, तो यहाँ पर लिखते हैं BE is equals to twelve minus x. अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक्स की वैल्यू रख देते हैं सेवन, तो वो आ गई मेरी सेवन फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, लास्ट रह गया सी एफ निकालना, सी एफ मेरे पास है क्या, सी एफ है मेरे पास टेन माइनस एक्स, ये रहा देखो, ठीक है, ये ई है, यहाँ पर टेन माइनस थ्री तो आपकी ये कितनी आ जाएगी? Sorry ten minus seven x की वैल्यू सेवन है तो आपका आया थ्री सेंटीमीटर। तो तीन चीज़ निकालनी थी, तीनों चीज़ निकल गई। अब हम अपना हल देखते हैं जो हमको दे रखा है। सेम चीज़ ही दे रखी है, पहले तीनों चीज़ जो गिवन थी वो दे दिया है आपको। ए डी उन्होंने एक्स माना, वही उन्होंने बी डी पहले निकाल लिया, उसके बाद उन्होंने सी ई और सी एफ़ निकाला है, सब कुछ सेम वही दे रखा है। ठीक है ना? तो आपको ये एज इट इज लिखना है, अगर आप चाहो खुद से लिखना समझने के बाद तो आप खुद से भी लिख सकते हो, ऐसे भी पूरा आप लिख सकते हो। ठीक है? तो ये था आपका उदाहरण तीन। चलिए उदाहरण तो हमारे यहाँ पर खत्म होते हैं। अब हमारे पास खुद से करने के लिए यहाँ पर तीन प्रश्न है। ये तीनों प्रश्न मैं आपको अलग अलग स्लाइड पे करवाऊँगी, क्योंकि थोड़े से लेंदी भी हैं, इसकी आकृति भी बनानी होगी और तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है? तो मैं आपको अलग अलग स्टेप बाय स्टेप इसको समझाती हूँ। ठीक है ना? तो देखो, यहाँ पर आपके पास पहला प्रश्न है, यदि ए बी सी की भुजाएँ ए बी बी सी और सी ए अतः वृत्त जिसका केंद्र ओ है तो क्रमशः पी क्यू और आर पर स्पर्श करती है। तो सिद्ध कीजिए कि A B plus C Q किसके बराबर होगा? A C plus B Q के। देखो, आपसे कह रहे हैं यहाँ पर एक त्रिभुज है जिसके अंदर एक वृत्त है। तो पहले हम क्या करते हैं, एक त्रिभुज बना लेते हैं और इसके अंदर एक वृत्त बना लेते हैं, ठीक है? ये आकृति आपको क्वेश्चन में बनी हुई नहीं मिली है, ये हमने खुद से बनाई है, तो आपको भी सॉल्यूशन में ये खुद से ही बनानी है, ठीक है ना? तो अब आपको पहले हम यहाँ पर इसको नाम दे दें आकृति में, क्या था? ए बी सी, तो चलो इसको नाम दे देती हूँ मैं यहाँ पर ए बी और यहाँ पर लिखते हैं सी, ठीक है? यहाँ पर था पी, यहाँ पर था क्यू और यहाँ पर है आर, ठीक है ना? तो आपको क्या दे रखा है कि ए बी सी तो आपका एक त्रिभुज है, ठीक है ना? आपको सिद्ध क्या करना है इसके अंदर, सिद्ध आपको ये करना है यहाँ पर कि जो आपका ए बी है प्लस सी क्यू ये किसके बराबर होगा? A C plus B Q के, ठीक है? तो चलिए देखते हैं हम इसको करने कैसे वाले हैं। अपना सॉल्यूशन यहाँ से हम अपना उत्तर शुरू करते हैं। देखो, आपको पता है कि जो आपका ए पी है वो आपका ए आर के बराबर होगा, क्योंकि ये दोनों जो है मेरी वो स्पर्श रेखा है, है ना, स्पर्श रेखा, क्योंकि इसके बाहर एक बिंदु है ए, इससे ये दोनों रेखाएँ जा रही हैं वृत्त पे, तो ये दोनों मेरी स्पर्श रेखा है और इन दोनों की लंबाई बराबर होगी। फिर तो उस तरीके से बी और सी भी मेरा वृत्त के बाहर है, तो ये दोनों भी मेरी स्पर्श रेखा हुई और ये दोनों भी मेरी स्पर्श रेखा हुई, बिल्कुल। तो इसका मतलब मेरा बीपी जो है वो किसके बराबर होगा? बी क्यू के। उसी तरीके से जो मेरा सी क्यू है वो किसके बराबर होगा? सी आर के। लेकिन ये मैं ऐसे ही बराबर नहीं कर सकती हूँ, इसमें मेरे को लिखना पड़ेगा कि मैं इन्हें क्यों बराबर कर रही हूँ, ठीक है। तो वही चीज मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि वृत्त पर बनी स्पर्श रेखाओं की लंबाई बराबर होती है, ठीक है ना। ये आपको लिखना बहुत जरूरी है, वरना आपका इसमें आधा नंबर कट जाएगा।
ठीक है, चलो ये तो हमने लिख दिया। अब हम क्या करते हैं, इसको ना वही वन टू और थ्री, अब हम क्या करते हैं वन टू और थ्री को जोड़ने पर, अब हम इनको जोड़ देते हैं तो क्या आएगा इनको जोड़ने पर, A P plus B P plus C Q. Right hand side को राइट हैंड साइड से जोड़ दूं, A R plus B Q plus C R, ठीक है ना। अब जब आप ए पी में बी पी जोड़ोगे तो आपका ए बी आएगा, ठीक है, सी क्यू ऐसे ही रहने दिया। उसी तरीके से जब आप ए आर में सी आर जोड़ोगे तो आपका ए सी आएगा, बी क्यू मैंने ऐसे ही रहने दिया, और यही तो शायद मुझे सिद्ध करना था, तो आपका सिद्ध हो गया ये अतिसिद्धम, ठीक है ना। अब यहाँ पर एक छोटी सी दिक्कत है, कुछ बच्चों को ये समझ में नहीं आता है कि हम कौन से इन तीनों में से कौन से दो को जोड़ें। कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपको ये डाउट होता है तो देखो आपको करना क्या है, यहाँ पर ए पी और बी पी, इसमें एक पी और पी सेम दिख रहा है ना, इसका मतलब ये दोनों का पेयर बनेगा। इसमें तो कुछ भी सेम नहीं दिख रहा आपको, तो इसको अलग छोड़ दो। उसी तरीके से ए आर के साथ बी क्यू का बन रहा है, नहीं, क्योंकि कुछ भी सेम नहीं है। ए आर के साथ सी आर बन सकता है, क्यों? क्योंकि इन दोनों में आर सेम है, ठीक है ना, तो मैंने इसलिए इन दोनों का पेयर बनाया। अब देखो इस पी से ये पी कट गया तो ए बी बचा तो वो मैंने नीचे लिख दिया, सी क्यू ऐसी है। इस आर से ये आर कट गया तो ए सी बचा वो मैंने यहाँ लिख दिया, और ये बी क्यू ऐसी है, ठीक है। तो आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, जिनको समझ नहीं आता है, जिनको पता नहीं चल पाता कि हम कौन सा पेयर लें, तो वो ऐसे देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब दूसरा प्रश्न देखते हैं हम अपना। तो दूसरा प्रश्न है मेरे पास यहाँ पर, एक वृत्त के परिगत एक चतुर्भुज बना है, ठीक है। ऐसा भी हमने एक उदाहरण भी किया है जिसमें समांतर चतुर्भुज के अंदर एक वृत्त बना हुआ था, ठीक है ना, और उसको हमको समचतुर्भुज सिद्ध करना था। तो यहाँ क्या सिद्ध करना है, सिद्ध कीजिए कि उस चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं के योग समान है। चलो यहाँ पर कुछ और सिद्ध करना है। यहाँ आपको ये सिद्ध करना है कि जो आपका चतुर्भुज है ना, उसमें जो सम्मुख भुजाएं हैं, उसकी आमने सामने वाली भुजाएं हैं, उनके जो योग है वो एक जैसे हैं, बराबर है, ठीक है। सबसे पहले मैंने क्या किया यहाँ पर चतुर्भुज और वृत्त बना लिया, फिर वही ये आकृति हमने खुद बनाई है, प्रश्न में बनी हुई नहीं आई है, तो उत्तर में आपको ये खुद से ही बनानी है, ठीक है। इसको अब हम क्या करते हैं, नाम दे देते हैं। तो चलो मैं इसको नाम दे देती हूँ ए बी सी और डी, ठीक है ना। यहाँ पर भी दे देती हूँ मैं इसको नाम पी क्यू आर और एस, ठीक है, नहीं ठीक है। अब क्या करते हैं, हमारे पास ए बी सी डी एक चतुर्भुज है। सबसे पहले तो मैं लिख देती हूँ, यही मेरे को दिया है, ठीक है, ये मेरा एक चतुर्भुज है। एक मिनट रुको।
ठीक है, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया कि ए बी सी डी जो है वो मेरा एक चतुर्भुज है। ठीक है, इसमें मुझको सिद्ध क्या करना है, इसमें मुझको ये सिद्ध करना है कि जो चतुर्भुज के सम्मुख भुजाएं हैं, मतलब A B plus C D किसके बराबर होगा, A D plus B C के बराबर। ये मुझको इसके अंदर सिद्ध करना है। ठीक है, तो यहाँ पर सिद्ध आपको जो है एक लाइन में लिखा था, ऐसे डायरेक्ट नहीं लिखा हुआ था कि ये सिद्ध करना है। ठीक है ना, तो चलिए अब देखते हैं हम करेंगे क्या। देखो आपको पता है वृत्त के बाहर ये चार बिंदु बनी हुई है ए बी सी डी, और इनसे दो दो स्पर्श रेखाएं बनी हुई हैं, तो उनकी स्पर्श रेखाओं की लंबाई दोनों की बराबर होगी। जैसे कि इन दोनों की स्पर्श रेखा की लंबाई बराबर होगी, आप आकृति में देखो, इन दोनों की स्पर्श रेखाओं की लंबाई बराबर होगी, इन दोनों की स्पर्श रेखाओं की लंबाई बराबर होगी, उसी तरीके से इन दोनों की स्पर्श रेखाओं की लंबाई बराबर होगी। तो पहले तो फिर मैं यही सारी चीजें लिख लेती हूँ। ठीक है ना, जो मेरा डी आर है वो डी एस के बराबर होगा, ठीक है, नहीं ठीक है, और जो मेरा सी आर है वो मेरा सी क्यू के बराबर होगा, जो मेरा बी पी है वो मेरा बी क्यू के बराबर होगा, और जो मेरा ए पी है वो मेरा ए एस के बराबर होगा। वही सारी चीजें मैंने यहाँ लिख दी है। ठीक है, इनको मैंने वन टू थ्री और फोर मान लिया, लेकिन मैं इसको खाली ऐसे ही नहीं लिख सकती हूँ, मुझे लिखना पड़ेगा कि ये क्यों बराबर है। तो वही चीज़ जो मैंने अभी पीछे पहले वाले प्रश्न में लिखा है वही सेम चीज़ मैं यहाँ लिख रही हूँ। ठीक है, तो मैंने पहले वाले में एक सेकेंड, मैंने शायद वहाँ पर भी ये थोड़ा सा इनकम्प्लीट लिखा है, एक मिनट रुको, यहाँ पर देखते हैं। तो मैंने यहाँ लिखा था वृत्त पर बनी स्पर्श रेखाओं की लंबाई। ठीक है, तो आप इसको एक थोड़ा सा यहाँ चेंज कर लेना कि वृत्त के बाहर के बिंदु से बनी होती है ना वो, तो यहाँ लिख देना आप इस चीज को भी, बाहर बिंदु से बनी। ठीक है, चलिए अब हम आगे देखते हैं। देखो तो मैं यहाँ पर लिखती हूँ वृत्त के बाहर बिंदु से वृत्त पर बनी, ठीक है ना, वृत्त पर बनी स्पर्श रेखाओं की लंबाई क्या होती है, समान होती है या फिर बराबर होती है। ठीक है, तो ये मैंने यहाँ पर इसको लिख दिया, आपको भी ये लिख के आना है पेपर में। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, अब हम इन चारों को जोड़ देते हैं, एक दो तीन और चार को जोड़ने पर, तो जोड़ेंगे कैसे, लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से और राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड से। तो चलो लिख देते हैं D R plus C R plus B P plus A P किसके बराबर होगा मेरा, D S plus C Q plus B Q plus A S के।
ठीक है ना? अब आपको पता चल गया ना कि इनके पेयर कैसे बनाने हैं। इन दोनों में आर कॉमन है तो इन दोनों का, इन दोनों का बनेगा एस और एस तो ये दोनों बनेंगे और ये दोनों बनेंगे क्योंकि इनमें क्यू कॉमन है, उभयनिष्ठ है। तो ये आ गया मेरा सी डी ये आ गया मेरा ए बी ये आ गया मेरा यहाँ पर से क्या आएगा यहाँ पर से? यहाँ पर से भी मेरा सी डी आ गया है, ठीक है, और यहाँ पर से आ गया मेरा ए बी एक मिनट रुको ए बी ए डी आएगा यहाँ से, एक सेकेंड, कहीं पर कुछ छोटी सी मिस्टेक हो गई है। डी आर के साथ हमने किसको जोड़ा है? सी आर को। तो बिल्कुल सही तो हमारा सी डी आ गया है और यहाँ पर ए डी आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आएगा मेरा अच्छा यहाँ पर मैंने लिख दिया है सी आर सी आर के साथ सी क्यू जोड़ा है डी एस ठीक है। तो देखो D S A S S से एस कट गया ए डी आया और यहाँ पर आया मेरा बी सी ठीक है ना। आप देखो, आपको यही तो सिद्ध करना था तो लो आपका यहाँ पर ये सिद्ध हो गया, ठीक है नहीं, ठीक है। तो ये आपके पास था प्रश्न दो। एक लास्ट प्रश्न रह गया है, प्रश्न तीन, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं उसको हम प्रश्न तीन को। प्रश्न तीन में आकृति आपको पहले से ही बना के दी हुई है, इसलिए मैंने भी यहाँ पहले से ही बना रखी है आकृति, ठीक है। देखो, आकृति में त्रिज्या आर वाले वृत्त पर परिगत एक समकोण त्रिभुज है। यदि ए बी और बी सी की लंबाई क्रमशः आठ और छह है, ठीक है, सेंटीमीटर में दी हुई है, तो आर की लंबाई ज्ञात कीजिए। देखो यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, यह आकृति दे रखी है, बहुत छोटी सी है, तो मैंने इसको यहाँ दोबारा बना लिया है ताकि मैं आपको अच्छे से समझा सकूँ, ठीक है। बस आप एक मिनट रुको, मैं जल्दी से इसमें लिख देती हूँ मुझे क्या क्या दे रखा है। सिर्फ मुझे यही चीजें यहाँ पर दे रखी है। देखो एक समकोण त्रिभुज दे रखा है मुझको यहाँ पर एबीसी, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं यही लिख देती हूँ कि मुझे क्या दिया है। तो एबीसी जो है एक समकोण त्रिभुज है, ठीक है ना। और क्या क्या दे रखा है आपको, ए बी दे रखा है एट सेंटीमीटर का और बी सी भी आपको दे रखा है सिक्स सेंटीमीटर का, ठीक है। आपको क्या ज्ञात करना है, ज्ञात क्या करना है आपको, आर की लंबाई ये आपको निकालनी है, मतलब आर का मान आपको निकालना है। तो चलिए देखिए, सबसे पहली बात ना, मैं कौन से त्रिभुज की, यहाँ से मैं अपना सॉल्यूशन शुरू करूँ, कौन से त्रिभुज की लूंगी, ए बी सी की बात कर दूं मैं यहाँ। आपको पता है ये एक समकोण त्रिभुज है, तो इसमें मैं पाइथागोरस प्रमेय लगा सकती हूँ, लगा सकती हूँ ना। इसका मतलब मेरा ए सी का स्क्वायर किसके बराबर होगा, ए बी के स्क्वायर के प्लस बी सी के स्क्वायर के, होगा नहीं होगा। ए सी तो मुझको पता ही नहीं, उसको मैंने ऐसे ही रहने दिया। ए बी मुझको यहाँ पर पता है एट, तो एट का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर, तो ये आगे मेरा sixty four plus thirty six, तो यहाँ से मेरा ए सी का स्क्वायर कितना आ गया, हंड्रेड। तो मेरा ए सी यहाँ से निकल गया है टेन सेंटीमीटर।
चलो इसको यहाँ पर लिख देते हैं टेन सेंटीमीटर, ठीक है ना। अब आप देखो, आपको यहाँ पर इनके नाम दे देती हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। इन्होंने आपकी आकृति में नहीं है, ये आपको खुद से देने हैं, ठीक है। तो मैंने इसको यहाँ पर दे दिया P, इसको दे दिया Q और इसको दे दिया R। अब आपको पता है यहाँ पर कि जो आपका AP है वो आपके AR के बराबर होगा, ठीक है ना। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि A जो है ये वृत्त के बाहर एक बिंदु है और इससे वृत्त पे दो स्पर्श रेखाएं बन रही हैं, तो उन दोनों स्पर्श रेखाओं की लंबाई बराबर होगी। तो आप लिखोगे, क्या लिखोगे आप? वही वृत्त के बाहर बिंदु जो होती है, वृत्त के बाहर बिंदु से, ठीक है, वृत्त पर बनी स्पर्श रेखाएं की लंबाई समान होती है, ठीक है। वही चीज मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, स्पर्श रेखाओं की लंबाई की लंबाइयां समान होती है, ठीक है ना। तो मेरा AP जो है वो AR के बराबर आ गया, ठीक है। अब मैं यहाँ से AP निकाल सकती हूँ। AP है क्या? अगर मैं AB में से अपना BP हटा दूं, इस पूरी जो ये मेरी एक पूरी लाइन दे रखी है रेखा, इसमें से मैं इस BP को हटा दूं इतने को, तो फिर यही तो बचेगा। अब AB तो मुझको पता है 8 है, लेकिन BP तो मुझे पता ही नहीं है। तो आप ध्यान से देखो, जितना आपका ये होगा OR, उतना ही तो आपका BP होगा। और OR आपका है क्या? R, ये आपकी त्रिज्या ही तो है, और एक वृत्त में जितनी भी त्रिज्या हो उनकी सबकी लंबाई बराबर होती है, समान होती है। तो इसका मतलब मेरा यहाँ से BP R आ गया। अब BP है क्या? वो मेरा OQ के बराबर है। तो लो आपका AP आ गया। तो जितना AP है उतना ही आपका AR है, तो दोनों आपके निकल के आ गए यहाँ से 8 माइनस are, ठीक है ना। अब उसी तरीके से ना मैं यहाँ पर इसमें करती हूँ CR और CQ, ये दो भी तो मेरी स्पर्श रेखा है, बिंदु C से जो बन रही है, तो इन दोनों की लंबाई भी समान होगी। अब क्या लिखेंगे, रीजन हम यही लिखने वाले हैं। चलिए इसको अगली स्लाइड पे देखते हैं। यहाँ पर मैं जल्दी से एक बार इसको नाम दे देती हूँ, ठीक है। ए था, ये बी था मेरे पास, ये सी था, ठीक है ना, ये मेरे पास आर था, ये मेरे पास क्यू था और ये मेरे पास पी था, ठीक है। यहाँ ओ था, ये भी आर माना था, ये भी आर। ये हमने निकाल ली थी टेन सेंटीमीटर, ये मुझको एट गिवन थी और ये मुझे सिक्स गिवन थी। हाँ, तो अब मैं आपसे कह रही थी कि जो आपका सी क्यू है वो भी आपका सी आर के बराबर होगा, होगा नहीं होगा? रीजन आप वही पीछे वाला लिख के आओगे, मैं यहाँ लिख रही हूँ कि आपको पीछे वाला रीजन ही लिखना है, ठीक है। लिखना जरूर है, भूल मत जाना आप लिखना। यहाँ से पता है मैंने क्या किया, सी क्यू निकाल लिया। सी क्यू कैसे निकालूं? अगर मैं अपनी बी सी में से बी क्यू माइनस कर दूं, इस पूरी में से इतना इतना हटा दूं तो मेरा क्यू सी यही तो बचेगा। तो बी सी तो मुझे पता है सिक्स है, बी क्यू कैसे पता लगाऊं? तो देखो जितनी ये पॉइंट आप यहाँ लेना, जितनी आपकी ओपी है उतनी तो आपकी बी क्यू होगी, और ओपी आपकी है कितनी, आर है, क्योंकि ये तो आपके वृत्त की त्रिज्या है, तो इसका मतलब ये आर होगा, और बी क्यू जो है वो आपका किसके बराबर होगा, पी क्यू के बराबर, ठीक है। तो लो आपकी सी क्यू आ गई, इसका मतलब C Q is equal to C R कितनी आ गई, सिक्स माइनस आर, ठीक है। अब आप आ जाओ अपने ए सी पे। ए सी देखो, ए सी दो भागों में बटा है, एक ए आर में और एक आर सी में, दो भागों में बटा है ना। ए आर की मान अभी आप पीछे ए आर का निकाल के आए हो, कितना आया, एट माइनस आर आया ए आर का, ठीक है ना। ये रहा देखो, मैं यहाँ पर दिखा देती हूँ, अंडरलाइन कर देती हूँ इसको, ये रहा, बॉक्स बना देती हूँ लो पूरा, आपको समझ में आ जाएगी ना। तो एट माइनस आर है, तो इस एट माइनस आर को मैंने यहाँ लिख दिया। उसी तरीके से फिर आपने आर सी ये निकाला सिक्स माइनस आर, तो ये भी आपने यहाँ लिख दिया। फिर तो ए सी तो अभी हमने पाइथागोरस प्रमेय से पहले ही निकाली है, टेन है, ठीक है, नहीं ठीक है। तो ये आ गया आपका फोर्टीन माइनस टू आर, तो यहाँ से आ गया मेरा two R is equals to fourteen minus ten, तो two R is equals to four आ गया। तो आर कितना आ गया मेरे पास, फोर अपॉन में टू, वो आ गया मेरा टू सेंटीमीटर। और मुझे आर की तो लंबाई बतानी थी, ठीक है, तो आर की लंबाई आई कितनी मेरी, तो आर की जो लंबाई मुझे बतानी थी, आर की लंबाई कितनी आई, वो आई मेरी टू सेंटीमीटर, और मुझको यही बतानी थी, ठीक है ना। तो ये मेरा यहाँ पर आंसर आ गया, ठीक है। तो ये थे हमारे पास तीन प्रश्न और उसके साथ साथ तीन उदाहरण थे, ठीक है। अब जो इसकी नेक्स्ट worksheet है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करने वाले हैं। कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको ये worksheet अच्छे से समझ आई या नहीं आई, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.